Good morning student, myself Rashmi Sharma, department of botany, Pandit Jawaharlal Nehru arts and science PG college Bemetara, Chhattisgarh. आज का टॉपिक है thallus organization in algae, शैवालों में thallus संगठन। इस टॉपिक को पढ़ने के पहले हमें पता होना चाहिए कि thallus क्या है, thallus किसे कहते हैं और इसका ऑर्गेनाइजेशन एल्गी में कैसा होता है। उसे आज हम इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले thallus. Thallus या सुकाए एल्गी की बॉडी को कहते हैं क्योंकि ये वेल डिफ्रेंशिएटेड नहीं होती है, या ये कहें कि ये plants leaf, stem and roots में, जड़, तना और पत्तियों में विभेदित नहीं होता है। तो इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम thallus कहते हैं। ये जो ये किस में पाया जाता है? ये मेनली एल्गी में पाया जाता है। इसका संगठन सेलुलर लेवल पे या सेलुलर लेवल पर डिपेंड करता है। ये माइक्रोस्कोपिक से लेकर मैक्रोस्कोपिक भी हो सकते हैं एंड यूनिसेलुलर या फिर मल्टीसेलुलर भी हो सकते हैं। इसके अलावा ये मोटाइल एंड नॉन मोटाइल दोनों हो सकते हैं। इन सभी को देखते हुए एल्गी को बहुत से पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जिन्हें हम आज के लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले देखते हैं इसका types of thallus. Cellular organization की बेसिस पे ये दो टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट है यूनिसेलुलर एंड सेकंड है multicellular. Unicellular thallus, unicellular means जब कोई ऑर्गेनिज्म एक सेल का बना हुआ होता है तब हम उसे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं, और जब एल्गी एक सेल की होती है तो उन्हें हम यूनिसेलुलर thallus या यूनिसेलुलर एल्गी कहते हैं। एल्गी में फियोफाइसी, एल्गी में फियोफाइल, फियोफाइसी क्लास के अलावा बाकी सभी क्लास के जितने भी मेंबर्स में आने वाली एल्गी है वो सभी कैसी होती है? यूनिसेलुलर एल्गी उनमें देखे जा सकते हैं। केवल फियोफाइसी के जो मेंबर्स हैं उनमें यूनिसेलुलर एल्गी नहीं देखे जाते हैं, बाकी सभी में यूनिसेलुलर एल्गी देखे जाते हैं। यूनिसेलुलर फिर से यूनिसेलुलर thallus को फिर से सब डिवाइड किया गया है, जो कि फॉलोइंग है। ये है अमेबियोइड और राइजोपोडियल, फ्लैजिलेटेड और मोटाइल, नॉन फ्लैजिलेटेड और नॉन मोटाइल एंड स्पाइरल। तो सबसे पहले हम देखते हैं अमीबियोइड और राइजोपोडियल।
इसको अमीबॉइड या फिर राइजोपोडियल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके नाम से ही पता चलता है कि इसकी कि इसमें अमीबा प्रेजेंट होता है। अमीबा एक ऐसा प्रोटोजोअन्स है जो सिंगल सेल वाला होता है और जिसके अंदर में शूडोपोडिया या फिर जिसे कूटपाद कहते हैं। कूटपाद क्या होता है या शूडोपोडिया क्या होता है, ये इसे चलने में, एक स्थान से दूसरी जगह चलने में मदद करता है। ये जो बॉडी स्ट्रक्चर है देखने से अमीबा के समान दिखाई देती है। इनकी जो बॉडी स्ट्रक्चर है देखने से अमीबा के समान दिखाई देती है, इसलिए इसे अमीबॉइड कहते हैं। इस टाइप के thallus ऑर्गेनाइजेशन में रिजिड सेल वॉल एब्सेंट होती है। इस वजह से जो इनका साइटोप्लाज्म होता है वो मूवमेंट करता है। इस टाइप के जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो अमीबॉइड टाइप के मूवमेंट इनमें पाया जाता है। तो इनके जो साइटोप्लाज्म होते हैं, इनके साइटोप्लाज्म के मूवमेंट के साथ ही क्या होते हैं, सूडोपोडिया या फिर कूटपाद का फॉर्मेशन होता है। इसमें फ्लैजिला एब्सेंट होते हैं और देखने में अमीबा के समान होते हैं। इसके एग्जाम्पल है क्रिस अमीबा एंड राइजोक्राइसिस। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, Chrysamoeba and Rhizochrysis. Second है फ्लैजिलेटेड और मोटाइल। इस टाइप के thallus में फ्लैजिला प्रेजेंट होती है। फ्लैजिला का काम मूवमेंट का होता है, इसलिए जिनमें फ्लैजिला प्रेजेंट होती है वो हमेशा मोटाइल टाइप के होते हैं, क्योंकि फ्लैजिला का काम ही क्या होता है, मूवमेंट करना। तो जिस एल्गी में ये पाए जाएंगे फ्लैजिला, वो क्या करता है, वो मूवमेंट करता है। एल्गी में फ्लैजिला का नंबर अलग-अलग हो सकता है, एक या दो या मल्टीसेलुलर भी फ्लैजिलेटेड हो सकते हैं। फ्लैजिला मोटाइल होते हैं जो प्लांट बॉडी को या फिर एल्गी की जो thallus बॉडी है उसको स्फेरिकल, ऑब्लोंग और pear shaped and sometimes eye spot के साथ में इलोंगेटेड भी हो सकते हैं, मीन्स लंबे भी हो सकते हैं। इनका thallus कैप्सुलेटेड या फिर नेकेड भी हो सकता है। यहाँ आप डायग्राम में देख सकते हैं कि Euglena, Chlamydomonas, Chloroconium and Chrysococcus, ये सभी में क्या है, फ्लैजिला जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के फ्लैजिला प्रेजेंट है। एंड फ्लैजिला जो है वो दो टाइप के होते हैं, विपलेस और टिंसल।
इस टाइप के। तो इनमें फ्लैजिला कैसी है और किस पोजीशन से ये फ्लैजिला जो है वो उत्पन्न होते हैं, वो अलग-अलग टाइप्स के एल्गी के मेंबर्स में हम यहाँ देख सकते हैं। नॉन फ्लैजिलेटेड और नॉन मोटाइल। फ्लैजिला जैसा कि नाम से ही पता है, इसमें फ्लैजिला क्या होता है, एब्सेंट होते हैं एंड फ्लैजिला के एब्सेंट होने के कारण ये नॉन मोटाइल होते हैं। इस टाइप के यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म छोटे होते हैं क्योंकि ये नॉन मोटाइल नहीं होते हैं, तो ये कैसे होते हैं, छोटे होते हैं या स्मॉल होते हैं। मोर और लेस स्फेरिकल, इलोंगेटेड मीन्स लंबे और नॉन फ्लैजिलेटेड होते हैं। इसके एग्जाम्पल है Chlorella and Cosmarium, Pinnularia and Closterium. ये सभी इसके क्या है, एग्जाम्पल है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं Chlorella, Cosmarium, Pinnularia and Closterium. आगे देखते हैं, फोर्थ है स्पाइरल। ये यूनिसेलुलर Thallus होते हैं। ये या तो स्पाइरल, सर्पिलाकार या फिर हेलिकल शेप्ड के होते हैं। एग्जाम्पल है इसका स्पाइरुलिना। जैसा कि आप देख सकते हैं स्पाइरुला जो होते हैं वो क्वाइल्ड शेप के, स्पाइरल शेप्ड के होते हैं। इसे जापान में भोजन के रूप में उपयोग किया जाता है। सेकंड है multicellular thallus. Multicellular thallus means एक से अधिक सेल्स में, एक से अधिक सेल्स से मिलकर बना हुआ Thallus होता है और इसमें सभी सेल्स का अलग-अलग फंक्शन होता है। These are types, these are following types. First है aggregation, coenobium, filamentous, siphonous, parenchymatous and equisetoid. तो फर्स्ट देखते हैं हम इसमें एग्रीगेशन। जब हम मल्टीसेलुलर Thallus की बात करते हैं तो यहाँ पर हम कॉलोनी की बात करते हैं। तो जब कोई ऑर्गेनी, तो जब कोई ऑर्गेनिज्म कॉलोनी में पाया जाता है तो उस कॉलोनी को हम मल्टीसेलुलर कॉलोनी कहते हैं, क्योंकि कॉलोनी का मतलब क्या होता है, एक से ज़्यादा, ठीक है, एक से ज़्यादा लोग जब समूह में रहते हैं तो उसे क्या कहते हैं, कॉलोनी कहते हैं। तो जब कोई मल्टीसेलुलर, तो जब कोई यूनिसेलुलर एल्गी समूह में पाई जाती है या इरेगुलर कॉलोनी बनाती है तो हम उसे क्या कहते हैं, एग्रीगेशन कहते हैं। यहाँ पर जो डॉटर सेल्स है ये एक जिलेटिनस मांस से या जिलेटिनस मांस के अंदर में कवर्ड रहती है, अर्थात म्यूसिलेज के अंदर में क्या होती है, कवर्ड रहती है और उसी म्यूसिलेज के अंदर में वो अपना डिवीज़न करते रहते हैं और अलग-अलग कैसे अलग-अलग नहीं होते हैं और वे देखने में एक मास के समान या फिर ग्रुप के समान दिखाई देते हैं। तो ऐसी कॉलोनी जो होती है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम एग्रीगेशन कहते हैं। या कॉलोनी, ये कॉलोनी के जो सेल्स होते हैं वो सेल्स कैसे रहते हैं, वो अलग-अलग नंबर्स में रहते हैं। कॉलोनी की जो साइज़ है वो नंबर के हिसाब से बढ़ भी सकती है या फिर कम भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि इनमें लगातार क्या होता है, डिवीज़न होता रहता है। एग्रीगेशन टाइप का जो मल्टीसेलुलर Thallus रहता है ये फिर से तीन पार्ट में क्या होता है, डिवाइडेड होता है। फर्स्ट है पामेलॉइड, डेंड्रॉइड एंड राइजोपोडियल। तो फर्स्ट देखते हैं हम इसमें पामेलॉइड। अब इसका नाम पामेलॉइड क्यों पड़ा, तो इसका जो ग्रोइंग पैटर्न होता है या फिर ग्रुपिंग पैटर्न जो होता है, इसका जो क्या ग्रुपिंग पैटर्न या फिर जो इसका स्ट्रक्चर है वो पामेला जीनस के समान होता है। यहाँ पर सेल्स कैसे अरेंज होते हैं, लूजली एग्रीगेटेड होते हैं, मतलब ढीली ढीली बंधे हुए होते हैं और एक जिलेटिनस मैट्रिक्स के अंदर में पाई जाती है। यहाँ की जितनी भी सेल्स हैं वो इंडिपेंडेंटली वर्क करती है, मतलब सभी सेल्स का अलग-अलग अपना एक सेपरेट काम होता है। इस टाइप का एग्रीगेशन Thallus में इरेगुलर टाइप का होता है, मीन्स इनका शेप क्या होता है, फिक्स नहीं होता है। साथ ही इनका जो साइज है या फिर सेलुलर नंबर है, मतलब इनमें पाए जाने वाले जो सेल्स का जो नंबर है वो भी कैसा होता है, वो भी निश्चित नहीं होता है। एग्जाम्पल है Tetraspora, Palmella, Palmella, Aphanotheca and Phaeocystis. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो डायग्राम है ये है टेट्रास्पोरा का, जिसमें बहुत सारे सेल्स क्या हैं, आपस में डिवीजन कर रहे हैं। आगे देखते हैं डेंड्राइट। डेंड्राइट मीन्स ट्री के समान, वृक्ष या फिर पेड़ के समान होती है। इसकी बॉडी माइक्रोस्कोपिक ट्री के समान दिखाई देती है, जिसमें बहुत सारे सेल्स एक के ऊपर एक क्या होते हैं, अटैच होके एक कंबाइंड ग्रुप बनाते हैं, समूह बनाते हैं, जो देखने से कैसा दिखाई देता है, एक पेड़ के समान या फिर ट्री के समान दिखाई देता है, जिसे क्या कहते हैं, डेंड्राइट फॉर्म कहते हैं। तो इस डेंड्राइट फॉर्म को क्या कहते हैं? डेंड्राइट कहते हैं। ये डेंड्राइट स्ट्रक्चर जो होता है वो म्यूसिलेज से क्या होता है? कवर्ड रहता है। एंड इसके एग्जाम्पल यदि हम देखें तो इसके एग्जाम्पल है क्राइसोडेंड्रॉन एंड पेरा पेराइसिनो पेराइसिनोक्लाट्स। ये इनके क्या है? एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट देखते हैं राइजोपोडियल। राइजोपोडियल क्या होता है? तो जब बहुत सारे सेल्स या फिर अमीबॉइडल सेल, अमीबियोइडल सेल, जब बहुत सारे सेल्स या फिर अमीबियोइडल सेल्स आपस में जुड़ जाते हैं और इनके साइटोप्लाज्मिक, इनके साइटोप्लाज्मिक प्रोजेक्शन का शेप रूट या फिर राइजॉइड्स के समान दिखाई देता है, तो इसे क्या कहते हैं? राइजोपोडियल कहते हैं। एग्जाम्पल है क्राइसीडाई एस्ट्रम, क्राइसीडाई एस्ट्रम, राइजोक्राइसिस। तो देखिए यहाँ पे क्राइसीडाई एस्ट्रम जो है वो आपस में बहुत सारे क्या होते हैं, एक साथ जब क्या होते हैं अटैच हो जाते हैं, जैसा कि आप फर्स्ट वाले डायग्राम में देख सकते हैं, जब आपस में thallus क्या होते हैं एक साथ अटैच हो जाते हैं। एंड सेकंड है राइजोक्राइसिस। इसमें क्या होते हैं, जो राइजॉइड्स होते हैं वो क्या होते हैं, राइजॉइड्स के सभी पार्ट्स जो है वो आपस में मिलके एक ट्री का फॉर्मेशन करते हैं, तो इसे राइजोक्राइसिस कहते हैं। सिनोबियम, सिनोबियम इस टाइप, इस टाइप के thallus के अंदर का जो शेप है वो वेल डिफाइंड होता है। मीन्स इनका जो साइज है वो कैसा होता है, वो साइज जो है वो निश्चित होता है। इस टाइप का जो thallus होगा उसमें सेल का नंबर कैसा होगा, डिफाइंड होगा एंड फिक्स होगा। सेल का नंबर कैसा होगा, फिक्स होगा। और ये, और ये जो नंबर है ये किसी टाइम, ये किस टाइम डिसाइड होता है, ये उसी टाइम डिसाइड होता है जब ये सेल क्या होती है, जब ये फॉर्म होती है, जब ये सेल क्या होती है, फॉर्म होती है या बनती है। ये नंबर फोर, फोर से लेके वन थाउजेंड तक, चार से लेके एक हज़ार तक की रेंज तक हो सकती है। मीन्स ये फिक्स होती है जो कि सिनोबियम बनाती है। जो सिनोबियम होता है वो चार सेल का भी हो सकता है या फिर हज़ार सेल का भी हो सकता है। चार सेल से मीन्स चार सेल से लेके हज़ार सेल के बीच की कोई भी जो संख्या है उनसे बनके क्या बन सकता है, सिनोबियम का निर्माण हो सकता है, लेकिन वो बढ़ता नहीं है। अब सिनोबियम बढ़ता क्यों नहीं है, मीन्स एक बार जो कॉलोनी का साइज जैसा बन गया तो जो नंबर है वो कितना रहता है, वो उतना ही रहता है कि जब उसका फॉर्मेशन हुआ था, जब उसका निर्माण होने के समय जितने उसकी संख्या थी उतना ही नंबर कब होता है, जब कॉलोनी मैच्योर हो जाती है तब तक भी उस सिनोबियम में पाए जाने वाले जो सेल्स का नंबर है वो उतना ही बना रहता है। सिनोबियम टाइप का thallus फिर से दो पार्ट में डिवाइडेड होता है। फर्स्ट है non motile coenobium and second है मोटाइल सिनोबियम। तो सबसे पहले यहाँ हम देखते हैं नॉन मोटाइल सिनोबियम। इस टाइप का जो सिनोबियम है ये सिर्फ क्लोरोफाइसी में पाया जाता है। इस टाइप के सेल्स में बहुत सारे यूनिसेलुलर सेल्स आपस में फ्यूज़ हो जाते हैं। ये फ्यूज़ होके म्यूसिलेजिनस थ्रेड के समान या म्यूसिलेजिनस थ्रेड के साथ में क्या होते हैं, फ्यूज़ हो जाते हैं, इसलिए इसका सेल्स अलग-अलग शेप का होता है। मीन्स सेल्स कैसे अटैच हुए हैं इसके बेस पे ये अलग-अलग शेप के होते हैं। Example linear shape, linear shape means line के समान एक सीधा, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल है सेंडसमस जो कि चार से आठ सेल्स का होता है, एंड प्लेट लाइक, प्लेट के समान जैसा कि आप सेकंड वाले डायग्राम में देख सकते हो। इसका एग्जाम्पल है पेडिएस्ट्रम एंड थर्ड है रेटिकुलेटेड, इसका एग्जाम्पल है हाइड्रोडिक्टियन। सेकंड है मोटाइल सिनोबियन। तो इस टाइप का जो कॉलोनी होता है वो आपस में अटैच होती है और इसके जो फ्लैजिला है वो बाहर के साइड में प्रेजेंट होते हैं। फ्लैजिला आपस में अटैच नहीं रहते। फ्लैजिला कैसे होते हैं, ये आपस में अटैच नहीं होते हैं एंड जो कंप्लीट कॉलोनी होती है वो कंप्लीट कॉलोनी क्या करती है, मूव करने में हेल्प करती है। क्यों, जब फ्लैजिला अटैच नहीं होंगे तो क्या होगा, जो कंप्लीट कॉलोनी है वो इसको मूव मूवमेंट करने में हेल्प करती है। इस टाइप की कॉलोनी में शेप एंड साइज कैसा होता है, निश्चित नहीं होता है। लेकिन सेल का जो लेकिन सेल का जो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड के द्वारा एक दूसरे से जुड़ी रहती है। सेल का जो साइटोप्लाज्म साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड होता है उसके द्वारा ये क्या होते हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं। इस टाइप के thallus में सेल का फंक्शन प्री डिसाइडेड होता है। मीन्स इस टाइप का जो सेल्स होता है उसमें जो बाकी अदर सेल होंगे उनका काम क्या होगा वो पहले से ही निश्चित होता है। ज़्यादातर जो बड़ी सेल्स होती है वो रिप्रोडक्टिव फंक्शन में पार्ट लेती है और छोटी सेल जो होती है वो हमारे वेजिटेटिव कंडीशन में रहती है।
इसके एग्जाम्पल यहाँ पे हम देख सकते हैं। एग्जाम्पल ऑफ मोटाइल सीनोबियम, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट जो डायग्राम है वो है पेंडोगाइना एंड एंडोगाइना का, जिसमें चार से बत्तीस सेल होते हैं। इसी तरह से वॉलवॉक्स में पाँच सौ से छः, पाँच सौ से लेके साठ हज़ार तक की सेल्स जो होती है वो आपस में कैसे होती है, एक कॉलोनी का फॉर्मेशन करती है। वॉलवॉक्स को हाईएस्ट इवॉल्व सीनोबियल एल्गी माना जाता है। वॉलवॉक्स का जो सेंटर पार्ट होता है वो कैसा होता है, वो हॉलो खाली होता है, या फिर उसमें वाटर या फिर उसमें हवा जो है वो उसमें कंप्लीट फील होती है। नेक्स्ट है फिलामेंटस। फिलामेंटस इस टाइप के thallus से सेल के, आ, सेल के ऊपर इस टाइप का जो thallus होता है वो सेल के, उसके सेल के ऊपर में क्या होता है, अरेंज रहता है। एक लाइन में या एक रूम में कैसा होता है, ये बना हुआ होता है। ये धागे नुमा संरचना दिखाई देती है। इस टाइप का thallus बहुत सारे डिवीजन से बनता है। एंड इसमें सेप्टा कैसे होते हैं, इसमें सेप्टा का फॉर्मेशन होता कंटिन्यूसली, इसमें सेप्टा का फॉर्मेशन होता रहता है। लेकिन सभी डॉटर सेल्स आपस में मिल, आपस में एक साथ अटैच रहती है, अलग-अलग नहीं होती है। ये कंप्लीट स्ट्रक्चर धागे के समान दिखाई देती है, जिसे हम फिलामेंटस स्ट्रक्चर भी कहते हैं। ये thallus branched and non branched दोनों टाइप के हो सकते हैं और नॉन और ब्रांचेड एंड नॉन ब्रांचेड नहीं भी हो सकते हैं। Types of filamentous form. Filamentous के बेसिस पे देखते हैं ये कितने टाइप के होते हैं। तो फर्स्ट है unbranched filaments, second branched filaments, जिसे वापस से ब्रांचेड फिलामेंट्स को पुनः तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है सिंपल, सेकंड है सेकंड है हेटेरोट्राइकस। अब हेटेरोट्राइकस भी दो टाइप के होते हैं, फर्स्ट है प्रोस्टेट एंड सेकंड है इरेक्ट। थर्ड स्यूडोपैरेन्काइमेटस, और इसे भी दो टाइप में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है यूनी एक्सियल एंड सेकंड है मल्टी एक्सियल। तो फर्स्ट इसमें देखते हैं अनब्रांचेड फिलामेंट फिलामेंट्स। ये एक फ्री फ्लोटिंग टाइप के फिलामेंट्स होते हैं। इसमें नीचे की तरफ क्या पाया जाता है, होल्ड फास्ट पाया जाता है। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, इनके नीचे की तरफ क्या पाया जाता है, होल्ड फास्ट पाया जाता है। होल्ड फास्ट इन्हें सबस्ट्रेटम से सबस्ट्रेटम से अटैच होने में हेल्प करती है। जो इनकी सबसे नीचे की सेल है इन्हें हम होल्ड फास्ट क्या कहते हैं, इन्हें हम होल्ड फास्ट कहते हैं।
बेसिकली ये किसी सबस्ट्रेट से क्या होते हैं, अटैच होने में क्या करता है, इनको मदद करता है। एंड इसका एग्जाम्पल है स्पायरोगायरा, ऑसिलेटोरिया, यूलोथ्रिक्स एंड उडोगोनियम। इन सभी में हमको क्या दिखाई पड़ता है, होल्ड फास्ट जो है वो नीचे के वाले पार्ट पे दिखाई देता है, जिससे ये अपने होस्ट प्लांट से अटैच होता है। सेकंड है ब्रांचेड फिलामेंट्स। ये ब्रांचे, ब्रांचेस, जो सेल होती है ये लोअर पोर्शन में सेप्टा के फॉर्मेशन से बनती है। इसे तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है सिंपल, सेकंड हेटेरोट्राइकस, थर्ड है स्यूडोपैरेन्काइमेटस। फर्स्ट है सिंपल ब्रांचेड फिलामेंट्स। तो सिंपल ब्रांचेड फिलामेंट्स जो होते हैं इस टाइप के thallus में एक सिंगल ब्रांच बनी रहती है। इस टाइप के thallus में एक सिंगल ब्रांच बनी रहती है और ये ब्रांच की सिंगल लाइन होती है जो बेसल सेल है, और जो बेसल सेल है जो कि होल्ड फास्ट से अटैच होती है उसके ऊपर से सेल की शाखाएँ या फिर ब्रांचेस निकलती है। एग्जाम्पल है क्लैडोफोरा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं एक बे-, एक मेन ब्रांचेस होती है और मेन ब्रांचेस के बाद में क्या होती हैं, अदर जो बे-, बेसल सेल होती है उसके ऊपर से क्या होता है, शाखाएँ जो है वो निकलती है। सेकंड है हेटेरोट्राइकस ब्रांचेड फिलामेंट। इस टाइप के thallus में plant body division, plant body division of level पाया जाता है। इसमें प्रत्येक सेल में, अ, फंक्शंस पहले से ही डिसाइडेड होता है। इस टाइप के प्लांट्स बॉडी जो होते हैं वो दो टाइप्स में डिवाइड होते हैं। फर्स्ट है prostrate creeping system and second है इरेक्ट और अपराइट सिस्टम। तो फर्स्ट देखते हैं ए अ बेसल और प्रोस्टेट क्रीपिंग सिस्टम। इस टाइप के सिस्टम में मोस्टली सेल सबस्ट्रेटम के साथ अटैच होकर पाई जाती है या सबस्ट्रेटम से अटैच होते हैं। अपाइकल पोर्शन में ये ग्रो करती है और बहुत सारे राइजो, राइजोइडियल फिलामेंटस सेल्स का फॉर्मेशन करती है। ये राइजोइडियल फिलामेंटस फोटोसिंथेटिक होते हैं। मीन्स एल्गी में क्या पाया जाता है, फोटोसिंथेटिक, वो एल्गी में ये फोटोसिंथेसिस का काम करते हैं। इस टाइप के जो सेल्स होते हैं उनके अंदर में प्रोस्टेट सिस्टम बहुत ज़्यादा कैसा होता है, इलेबरेट होता है, जबकि इसका इरेक्ट सिस्टम जो होता है वो कैसा होता है, छोटा होता है।
एग्जाम्पल है कोलियोकीट। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये किसका डायग्राम है, ये है कोलियोकीट का डायग्राम है। सेकंड है एन इरेक्ट और अपराइट सिस्टम। इस टाइप की जो ब्रांचिंग होती है वो प्रोस्टेट सिस्टम से ही डेवलप होती है। किससे डेवलप होती है? प्रोस्टेट सिस्टम से ही डेवलप होती है। इसके अंदर का जो प्रोस्टेट सिस्टम होता है वो रिड्यूस हो जाता है एंड इरेक्ट सिस्टम बहुत ही अच्छे से डेवलप होता है। ये बॉडी से कुशन के जैसा, ये कंप्लीट बॉडी को कुशन के जैसा स्ट्रक्चर देती है। इसका एग्जाम्पल है ड्रेपरनेल डिओप्सिस, ड्रेपर ड्रेपरनेल डिओप्सिस एंड एक्टोकार्पस। डायग्राम में आप ड्रेपर ड्रेपरनेल डिओप्सिस का डायग्राम एंड एक्टोकार्पस का डायग्राम देख सकते हैं। नेक्स्ट है स्यूडोपैरेन्काइमेटस, जो देखने में पैरेन्काइमेटस जैसा लुक जैसा क्या होता है, ये दिखाई देता है, लेकिन पैरेन्काइमेटस सेल्स नहीं होती। देखने से कैसे दिखाई पड़ती है? पैरेन्काइमेटस के जैसे दिखाई पड़ती है, लेकिन ये पैरेन्काइमेटस सेल्स नहीं होती है, तो इन्हें स्यूडोपैरेन्काइमेटस सेल्स कहते हैं। ये स्ट्रक्चर जो है ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर या डेवलपमेंट है, जिसमें सेल्स आपस में क्या होते हैं, जिसमें सेल्स आपस में अटैच होते हैं और बहुत पास पास में पाई जाती है। तथा देखने से ये सेल्स हमको कैसे दिखाई पड़ते हैं, एक दूसरे के अंदर में इंटरवीविंग, या ये कहें कि जैसे मालाएं हम गुथते हैं एक के बाद एक, एक दूसरे के अंदर में गुथी हुई दिखाई देती है। इस टाइप का thallus दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है यूनिएक्सियल स्यूडोपैरेन्काइमेटस, तो इसे देखते हैं यूनिएक्सियल स्यूडोपैरेन्काइमेटस सेल्स। ये ब्रांचेस यूनिएक्सियल फिलामेंटस से निकलती है एंड आपस में एक दूसरे के पास पास में रहती है। जो सिंगल सेल्स होती है उसी में ये कैपेबिलिटी पाई जाती है कि वहाँ से ग्रोथ जो है वो कैसा हो, इंडिपेंडेंट हो, ताकि बाकी जो ब्रांचेस के अंदर जो कैपेबिलिटी नहीं होती है, ठीक है। तो इसके एग्जांपल है Polysiphonia and Batrachospermum. Multi axial pseudoparenchymatous, ये कैसी होती है? यहाँ पर भी क्या होता है, फिलामेंट प्रेजेंट होता है एंड सभी फिलामेंट्स जो होते हैं ये अपाइकल सेल में क्या होते हैं, पाए जाते हैं। यूनिएक्सियल जो सेंटर वाला पार्ट होता है, सेंटर वाला जो सेल होता है उसमें अपाइकल सेल में जो फिलामेंट है वो पाया जाता है, तो सिर्फ उसी में इंडिपेंडेंट ये क्या होते हैं, उत्पन्न होते हैं, ग्रो होने की इसमें कैपेबिलिटी पाई जाती है। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं निमालियन। नेक्स्ट है साइफोनस। ये देखने में ट्यूब के समान दिखाई देते हैं और इनका फॉर्मेशन और इनके बीच बीच में क्या होता है, सेप्टा का फॉर्मेशन नहीं होता है। ये मल्टी न्यूक्लिएटेड होते हैं और इस टाइप का जो thallus होता है इसमें सेप्टा का फॉर्मेशन ओनली कब होता है, जब इसमें रिप्रोडक्शन का टाइम आता है। रिप्रोडक्शन के अलावा ये हमेशा कैसे होते हैं, विदाउट सेप्टा ही पाए जाते हैं। इसके एग्जाम्पल है Vaucheria, Botrydium, Caulerpa, Codium and Halimeda, Halimeda. आप यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं कि Vaucheria, Botrydium, Caulerpa, Codium and Halimeda किसी में भी आपको सेप्टा प्रेजेंट नहीं, सेप्टा, सेप्टा नहीं दिखाई दे रहे हैं। सेप्टा कब बनते हैं, जब इसमें रिप्रोडक्शन का समय आता है। नेक्स्ट देखते हैं पैरेन्काइमेटस। इस टाइप का thallus जो, इस टाइप का thallus कैसा होता है, ये फ्लैट होता है, पत्ती नुमा ट्यूबुलर होता है और जो इसका फॉर्मेशन होता है वो सेल के डिफरेंट डिफरेंट प्लेन में जो डिवीज़न होते हैं उसके द्वारा इसका फॉर्मेशन होता है। देखने से ये पत्ती नुमा, जिसे हम क्या कहते हैं, फोलिएज, फोलिएज स्ट्रक्चर कहते हैं, उससे इसका डेवलपमेंट होता है। इसका एग्जाम्पल है अल्वा। अल्वा के अंदर एंड पोरफायरा में ये देखने को ट्यूबुलर टाइप के पैरेन्काइमेटस सेल्स देखने को मिलते हैं। इसका एग्जाम्पल है एंटेरोमॉर्फा, सरगासम एंड लेमिनेरिया में जो सेल्स है वो इस टाइप में या वो इस टाइप से डिवाइडेड होती है कि देखने पर हमें वहाँ पर एक central medulla, middle cortex and outer mesoderm clear दिखाई देगा। यहाँ आप एग्जाम्पल देख सकते हैं अल्वा, पंक्टेरिया, पोरफायरा Enteromorpha, Laminaria and Sargassum. Ulva, Puncteria and Porphyra, ये तीनों की जो बॉडी है वो आपको कैसी दिखाई पड़ती है, वो thallus के समान दिखाई पड़ती है, जबकि एंटेरोमॉर्फा जो होते हैं वो ट्यूब्यूल लाइक स्ट्रक्चर की फॉर्म में आपको दिखाई पड़ते हैं। एंड लेमिनेरिया एंड सरगासम जो है उनमें आपको लीफी फॉर्म में thallus दिखाई पड़ते हैं। thallus कैसे होते हैं, इसमें लीफ के समान दिखाई पड़ते हैं, लेकिन वो लीफ नहीं होते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि जो एल्गी होता है उनके जो, उनकी जो प्लांट बॉडी होती है वो लीफ स्टेम एंड रूट्स में डिवाइडेड नहीं होती है। नेक्स्ट देख, नेक्स्ट देखते हैं इक्विसिटॉइड। इक्विसिटॉइड ये देखने में हमें इक्विसिटम के जैसा ही क्या होता है, दिखाई देता है। इसे इक्विसिटॉइड नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि ये फिलामेंटस एल्गी होती है। जो स्यूडोपैरेन्काइमेटस और उनके जो डिफरेंट टाइप्स के, के और उनके जो डिफरेंट टाइप्स के क्या होते हैं, पैरेन्काइमेटस या स्यूडोपैरेन्काइमेटस होते हैं, उसमें क्या होते हैं ये उनके द्वारा इनका ऑर्गेनाइजेशन होता है एंड ये स्ट्रक्चर बनता है। कैसा स्ट्रक्चर बनता है, इक्विसिटम के समान स्यूडोपैरेन्काइमेटस सेल्स के द्वारा इनका स्ट्रक्चर जो है वो बनता है। इक्विसिटम एक टेरिडोफाइट है, बट इक्विसिटम की एल्गी के टाइप में, बट इक्विसिटम जो है वो एल्गी के टाइप में भी दिखाई देती है। मीन्स एल्गी नहीं है वो, इक्विसिटम क्या है, इक्विसिटम टेरिडोफाइटा है, लेकिन एक एल्गी ऐसी भी जो कैसी दिखाई पड़ती है, इक्विसिटम के पौधे के समान दिखाई पड़ती है। इसे वापस से दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है branched of limited, limited growth and second है ब्रांचेस ऑफ अनलिमिटेड ग्रोथ। तो branches of limited growth means इनकी जो ब्रांचेस होती है उसकी जो वृद्धि होती है वो कैसी होती है, वो लिमिटेड होती है। एंड सेकंड है ब्रांचेड ऑफ अनलिमिटेड ग्रोथ, इसमें जो इनकी वृद्धि होगी वो कैसी होती है, अनलिमिटेड होती है, मतलब कि वो बहुत ही लंबाई में बढ़ते हैं, उनका कोई एक लिमिट नहीं होता है उनकी वृद्धि का। जैसा कि आप यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं, कारा का है, कारा एंड नाइटेला के प्लांट्स को देख सकते हैं। जो कारा है उसमें कैसे होते हैं, लिमिटेड ग्रोथ होती है, ब्रांचेस ऑफ लिमिटेड ग्रोथ। जो इनका प्लांट है एक निश्चित लंबाई होने के बाद वो कैसा हो जाता है, निश्चित लंबाई के होने के बाद उसमें वृद्धि बंद हो जाती है। लेकिन जो नाइटेला है इस प्लांट में ब्रांचेस ऑफ अनलिमिटेड ग्रोथ पाई जाती है, मतलब इसके जो ब्रांचेस होती है या इनमें जो ग्रोथ होती है वो अनलिमिटेड टाइप की पाई जाती है।
तो स्टूडेंट्स, आज का ये जो टॉपिक है thallus organization in algae, ये कंप्लीट होता है। Thank you.